दो दो तीन है वो, एक दो नहीं है। हाँ।
एकदम पतला रहेगा।
हम्म हम्म हम्म। सही है।
तो आप लोग देख सकते हैं करकनाथ और वनराज जो है वो घास भी खाता है और भैया अभी घास लाए हैं तो देख लीजिए घास खाने के लिए कितना भीड़ लगा चुका है ये लोग। देख सकते हैं आप लोग वीडियो के माध्यम से।
जी से हाँ सर, नेपियर ग्रास और ये मख, जो मखाना ग्रास होता है ना, बहुत चाप से खाते हैं, बहुत बहुत चाप से खाता है।
घास भी इसको खिला देते हैं भैया। जी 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 बरसीम वगैरह। जी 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 तो घास खिलाने के बाद तो कॉस्टिंग कम पड़ जाता होगा इसको पालने में।
जी जी। हाँ सर जी जी, इतना समझिए कि फिफ्टी परसेंट हो जाता है सर।
जी फिफ्टी परसेंट कॉस्टिंग का बचत होता है।
जी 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 जी।
जी तो आप लोग भी देख सकते हैं जिसको जो भी पालन करते हैं इस तरीके से वो घास भी खिला सकते हैं और देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से घास को किस तरीके से एकदम खा रही है, एकदम लग रहा है कि टूट पड़ रहा है सब लोग घास खाने के लिए। नमस्कार, मैं Gautam Kumar, गौतम का ब्लॉग चैनल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों हम अभी पहुंच चुके हैं कररिया गांव के पास, जहां पे मेरे पीछे आपको दिख रहा होगा करकनाथ और वनराज का प्रजाति। तो आप लोगों को आज वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे कि करकनाथ वाला है वो कैसे किया जाता है और इसमें क्या क्या कॉस्ट बैठता है इस फार्म को करने में।
कि पहले आपका मेरा नाम श्याम कुमार हुआ सर।
क्या नाम हुआ भैया? श्याम कुमार जी।
जी सर।
तो अभी ये जो किए हुए हैं ये कौन कौन सा है आपके पास?
सर अभी मेरे पास सर बनराजा है और कड़कनाथ है सर, बन कड़कनाथ है सर.
करकनाथ है और क्या है? वनराज है। जी, करकनाथ है और वनराजा है।
Yes sir, yes sir.
जी तो कितना पीस अभी यहाँ पे आप रखे हुए हैं अपने फार्म पे?
अभी मेरे पास सर ढाई सौ से दो सौ पीस है सर।
दो से अढ़ाई सौ पीस है।
जी जी जी।
जी तो इसको कहाँ से आप खरीदारी करके लाए थे?
इसको सर हम वेटनरी कॉलेज पटना से लाए थे सर।
जी चूजा लाए होंगे, बच्चा ही लाए होंगे छोटा?
जी जी, चूजा ही लाए थे सर, उसमें तीन या चार दिन का था, उसी टाइम में लाए थे सर।
जी जी कैसे पीस पड़ा था?
उसमें तीस रुपये पीस पड़ा था सर।
तीस रुपये पीस कॉस्ट पड़ा था।
जी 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 जी।
जी तो इसको कि, कितना दिन में तैयार हो जाता है?
इसको सर वही दो से ढाई से तीन महीना लग जाता है सर तैयार।
अढ़ाई से तीन महीना तैयार होने में लग जाता है।
जी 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 जी।
जी और इसकी खुराकी की बात की जाए तो क्या क्या खिलाते हैं इसको?
इसको शुरू में से स्टार्टर फीड खिलाते हैं, इसके लिए स्टार्टर फीड अलग से आता है, उसको एक महीना देना पड़ता है।
जी
उसके बाद सर मक्का का जो आता आता है ना दाना, उसको खिलाते हैं हम सब।
जी
और ऐसे खुला में भी रेजिंग करती है सर।
खुला में भी ऐसे ही घूमते रहती है।
जी जी, रेजिंग कर
जी तो आप लोग देख सकते हैं खुले में बिल्कुल एकदम घूम रही है और बगल में ही इनका बगल में ही इनका तालाब भी है, उसमें भी घूमते रहती है।
डकवीड है।
तो आप लोग वीडियो में बने रहे, आप लोगों को दिखा रहे हैं। देख सकते हैं काफ़ी है जो घूम रही है यहाँ पे। और इस साइड में इनका फार्म का तालाब भी है, तो देख सकते हैं कि तालाब में भी खुले में एकदम घूम रही है। सब डकवीड है इस साइड में।
जी जी जी, डकवीड है, उसमें बहुत हाई प्रोटीन होता है, बड़ा चाप से खाती है, देखिए सब खा रही है।
जी खान पान में कितना कॉस्ट बैठता होगा?
जी
आप दो सौ पीस में कितना खुराकी बैठ जाता होगा?
सर, एक को तैयार करने में सर हमको वही एक मतलब सौ रुपया से एक सौ बीस रुपया लग जाता है सर।
एक को तैयार करने में सौ से एक सौ बीस रुपया लग जाता है।
जी जी जी, एक सौ
जी और तीस रुपया खरीदारी आप बता रहे हैं।
जी, तीस रुपया खरीदारी है सर।
जी तो लमसम डेढ़ सौ रुपया पड़ जाता होगा एक के पीछे।
जी, डेढ़ सौ रुपया पड़ जाता है जी, आराम से।
जी और अगर इसकी बिक्री की बात की जाए तो कितना में एक पीस बेचते होंगे इसको?
जी बिक्री सर कड़कनाथ का भी पाँच सौ रुपया है सर, और बनराजा का ढाई सौ रुपया सर।
जी करकनाथ का पाँच सौ रुपये पीस है।
ये सर पीस है जी।
जी और वनराजा का अढ़ाई सौ रुपये पीस है।
जी, ढाई सौ रुपये पीस है सर।
जी तो करकनाथ को आप कितने में खरीदारी करके लाए थे?
कड़कनाथ को सर साठ रुपये पीस दिया था सर।
अच्छा, वो दोगुना में दिया था इसलिए दोगुना में बिक्री भी करते हैं।
जी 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 जी, दोगुना में दिया था सर।
जी जी।
जी।
और खुराकी की बात की जाए तो कड़कनाथ का और वनराजा का दोनों का खुराकी एक ही लगता है कि अलग अलग है, ज़्यादा खाता है?
खुराक की लगभग एक ही है सर, खुराक की हाँ लगभग एक ही है, खुराकी में कोई ज़्यादा अंतर नहीं आता है।
दोनों का खुराकी एक ही है, खुराकी में कोई अंतर नहीं रहता। जी जी।
जी।
तो दोनों के मीट में अंतर रहता है कि इतना रेट का अंतर है?
मीट में सर उसमें हाई प्रोटीन होता है सर, कड़कनाथ में हाई प्रोटीन होता है और मतलब कोलेस्ट्रॉल फ्री होता है, मतलब बहुत सब बीमारी से मतलब सर उसका बेनिफिट बेनिफिट करता है, इसीलिए उसको हम सब देते हैं सर।
किसमें? कड़कनाथ में। जी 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 जी।
जी। उसका एक अंडा सर पचास रुपया मिलता है सर, हम सब यहाँ तीस रुपया में दे देते हैं।
अच्छा, कड़कनाथ का एक अंडा जो का जो कॉस्ट है वो पचास रुपया।
जी पचास रुपया सर, लेकिन हम सब यहाँ तीस रुपया में भी दे देते हैं।
जी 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 जी। आप लोग तीस रुपया नहीं दे देते हैं लोकल में।
जी सर, जी सर, जी सर।
जी। तो अभी आपके पास दो अढ़ाई सौ पीस मात्र ही है।
जी सर, ढाई सौ पीस है अभी सुना।
जी, तो और इसको अभी तो आप इसको ट्रायल के तौर पे कर रहे होंगे।
जी ट्रायल के तौर पर है सर, अभी हम मतलब ऑर्डर दिए हैं सोनाली का एक हज़ार पीस वो डालेंगे सर अभी।
जी जी। सोनाली एक हज़ार पीस और बढ़ाने का।
जी जी जी, सोनाली डालेंगे अभी, मतलब एक सप्ताह के अंदर आ जाएगा सर।
जी जी।
जी
एक सप्ताह के अंदर सोनाली एक हज़ार पीस और बढ़ाइएगा इसको।
जी जी जी।
जी, तो अभी कितने दिनों से इसको कर रहे हैं?
अभी सर वही इसका दो से ढाई महीना हो गया सर, इसको हटाएंगे होली में हटा देंगे सर इसको।
दो दो अढ़ाई महीना का हो चुका है ये।
जी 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 जी, होली में इसको हटा के सोनाली डालेंगे सर।
जी, होली में इसको सेल सबको कर दीजिएगा। जी जी।
जी।
तो ये दो अढ़ाई महीना से अभी आप किए हुए हैं, ये तो फर्स्ट बार ही होगा ना जब निकलेगा?
फर्स्ट बार है सर, ये फर्स्ट बार है जी।
जी, ये फर्स्ट बार है।
सब कुछ देखते हैं, न्यू स्ट्रक्चर है अभी, अंडर कंस्ट्रक्शन भी चालू है सर।
जी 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 जी।
जी।
तो इसमें क्या क्या दवा वगैरह भी देना पड़ता है इसको कुछ?
हाँ, शुरू में सर इसको दवा से केयर करना पड़ता है सर, प्रोटीन हुआ, मतलब इसको विटामिन देना पड़ता है, उसको बीमारी लगता है, उसको स्टार्टिंग में ही पानी में हम सब घोल के उसको दे देते हैं, तो फिर उसे फ्री हो जाते हैं सर।
जी।
इसके लिए सर एंटीबायोटिक और विटामिन देना पड़ता है सर स्टार्टिंग में।
एंटीबायोटिक और मिनरल देना पड़ता है।
जी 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 जी।
जी, कौन सा एंटीबायोटिक देते हैं आप?
एंटीबायोटिक में सर ना, एंटीबायोटिक में सर मेरी क्वीन करके एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक है।
भीमरल करके है। जी, मेरी क्वीन का एंटीबायोटिक दवा रहता है।
और विटामिन में सर बीमरेल देते हैं सर।
जी, और विटामिन के तौर पे भीमरेल देते हैं।
जी जी, बीमरेल है सर, ये देखिए सर।
जी जी। तो कितना एमएल देना पड़ता होगा इसको लमसम?
इसको सर वही पाँच से छः टिप्पी देते हैं उसको पानी में, हाँ पानी में उसको घोल देते हैं और उसको सबको हाँ पी लेती है सर, पानी में यूज कर ले।
पाँच से छः टेपी दे देते हैं पानी में घोल करके। जी जी। उसी में सब लोग पी लेते हैं। जी जी। और इसको और इस जो सेट जो आप तैयार किए हैं इस वाले सेट को इसको रखने के लिए, जी, इसमें कितना कॉस्ट बैठा होगा इस सेट को तैयार करने में?
जी सर। जी। इसमें सर कॉस्ट आया है सर वही सवा से डेढ़ लाख रुपया आया है सर।
सवा से डेढ़ लाख रुपया। आप लोग देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से इस तरीके का इनका शेड बना हुआ है, जो कि इनका कहना है कि सवा से डेढ़ लाख रुपया इस शेड को बनाने में कॉस्टिंग लगा है।
जी।
और ये जो शेड का लंबाई चौड़ाई होगा वो कितना होगा भैया?
इसका साठ बाई बीस है सर।
साठ बाई बीस लंबाई जो है सो साठ फीट है और चौड़ाई बीस फीट है।
जी सर। अब चौड़ाई बीस फीट है। जी सर। जी जी।
जी, तो और आगे बढ़ाना है इसको।
हाँ सर, एक और उधर एक सेट बनाया है सर, हज़ार पीस का उधर भी सेट बना हुआ है।
जी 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 जी। तो आप लोग देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से एक और इनका सेट जो है सो तैयार हो चुका है। तो कहीं ना कहीं इसमें आपको मन लग रहा है इस बिजनेस में।
अब बहुत अच्छा लगता है सर, हम भी एग्रीकल्चर से हैं तो बहुत अच्छा लगता है सर।
जी जी
जी, बहुत अच्छा लगता है और इंटीग्रेटेड हम करना चाह रहे हैं सर, मतलब हुआ गोटरी हुआ, फिशरी हुआ, डेयरी हुआ, ऑर्गेनिक फार्मिंग हुआ, पूरा इंटीग्रेटेड करना चाह रहे हैं सर।
जी जी
एग्रीकल्चर को हम हैं तो थोड़ा सा अच्छा लग रहा है सर, बहुत अच्छा लगता है, लगता है नेचर के साथ हैं।
जी। जी।
जी सर।
नेचर के साथ जुड़ा हुआ लगता है।
यस सर, जी जी, लगता है नेचर के साथ जुड़े हुए हैं हम, अपना प्रोफेशन उसका यूटिलाइज कर रहे हैं, अच्छा लगता है सर।
जी जी जी। तो कितना टाइम देना पड़ता है इसके पीछे?
टाइम देना पड़ता है सर, ऐसे देखने के लिए यहाँ पर रखे हुए हैं।
स्टाफ वगैरह रखे हुए हैं।
स्टाफ रखे हुए हैं, दो स्टाफ है वो देखते रहता है, लेकिन बीच बीच में आके सर केयर करना पड़ता है, ना तो टेलीफोनिक उसको एडवाइस देना पड़ता है, ये सब करना पड़ता है सर।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। बीच बीच में आकर के खुद से केयर करना पड़ता है इसको।
जी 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 वही सप्ताह में एक बार आके यहाँ पर देख लेते हैं।
जी जी। सप्ताह में एक बार आकर के अपना देखभाल कर लेते जी जी।
जी सर जी सर जी अच्छा भी लगता है सर।
तो अभी ये सब तैयार हो चुका है कि नहीं हुआ है अभी?
जी। हाँ ना तैयार हो चुका है सर, देखिए सब लगभग ये हाँ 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 वही डेढ़ के जी के सवा के जी के आसपास हो चुका है सर।
जी जी। अभी ये सब तैयार हो चुका है। जी जी। जी जी जी।
जी तैयार हो चुका है सर।
तो देख सकते हैं अभी इनके पास फार्म पे तैयार भी हो चुका है, काफ़ी सारा है। इस साइड में खुले में घूम भी रहा है, लोग देख सकते हैं वीडियो के माध्यम से। अभी तो इनके पास मात्र 200 पीस ही है, ट्रायल के तौर पे ही लाए थे, मगर आगे इनका बढ़ाने का प्रयास है। बोल रहे हैं कि 1000 पीस अगली बार यहाँ पे रखने का कोशिश किया जाएगा। तो इसको करके आप खुश हैं कहीं ना कहीं?
बहुत खुश हैं सर हम, लग रहा है कि हम अपने खुद प्रोफेशन जो एग्रीकल्चर पढ़े हैं उसके यूटिलाइज कर रहे हैं।
जी। जी जी। एग्रीकल्चर आप पढ़े हुए भी हैं?
जी सर, एग्रीकल्चर से ही मेरा B S C M S C उसी से है सर।
जी जी। कहाँ से किए थे?
हम बी एच यूनिवर्सिटी से जी, वहाँ से किए थे सर।
बनारस से किए थे। बनारस यूनिवर्सिटी से किए हुए। जी, तो कहीं ना कहीं आपका पढ़ा लिखा काम आ रहा है।
जी जी अच्छा लगता है सर, पूरा यूटिलाइज हो रहा है सर, हम पूरा अपना लग रहा है कि नहीं हम ठीक प्रोफेशन में आए हैं।
जी जी। जी जी जी।
अच्छा लगता है सर।
जी।
जी।
तो आप अपना नंबर बता दीजिए दर्शकों को, कोई अगर कुछ आपसे जानकारी लेना चाहे इसके बारे में तो आप अपना नंबर थोड़ा बता दीजिए दर्शकों को।
हाँ सर, मेरा नंबर हुआ sir seven six two zero two one three eight three eight.
जी।
जी सर.
एक बार फिर से बता दीजिएगा तब।
Seven six two zero two one three eight three eight, Shyam Kumar sir.
Shyam Kumar Singh.
Shyam Kumar.
Shyam Kumar जी।
जी सर।
तो आप लोग देख सकते हैं किसी भी दर्शक को अगर किसी भी बारे में जानकारी लेना होगा कड़कनाथ या वनराज या कोई भी देसी मुर्गी वगैरह के बारे में तो इनसे ले सकते हैं। भैया जो है सो B H U Banaras university से पढ़े हुए भी हैं, एग्रीकल्चर का ही कोर्स किए हुए हैं। तो जिनको भी किसी को जानकारी लेना होगा तो इनसे आप कॉल करके या वीडियो के माध्यम से या फ़ोन करके किसी भी माध्यम से आप इनसे जानकारी ले भी सकते हैं। तो कड़कनाथ और वनराज की क्या क्या पहचान होती है?
जैसे कड़कनाथ जो होगा ना सर, उसका पूरा सब कुछ काला रहेगा।
जी।
सबसे बड़ी पहचान वही है कि सब कुछ काला रहेगा, उसका पैर रहेगा, कलगी रहेगा वो भी काला रहेगा, पूँछ भी काला रहेगा, और जो पैर है ना कड़कनाथ ओरिजिनल रहेगा उसका पूरा काला रहेगा, इसका मीट भी काला होता है सर।
जी। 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 मीट भी काला होता है।
जी
जी। ब्लड भी काला होता है कि ब्लड रेड होता है?
ब्लड भी मतलब काला पर ही होता है।
जी, कालापन पे होता है।
जी काला काला ही होता है वही।
जी जी। और ये सब जो है ये सब वनराज है।
जी ये सब बन राजा है सर, ये वाला देखिए सर, ये सब बन राजा है सर।
ये सब इस साइड में जो है ये सब ये सब वनराजा है। जी, ये भी कलरफुल है, काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा है।
जी बन राजा है सर। हाँ हाँ एकदम देसी जैसा लग रहा है सर, लगता है हाँ जी।
जी, देसी की तरह लग रहा है। तो कोई भी इच्छुक या बेरोजगारी युवा अगर इसका पालन करना चाहे, कड़कनाथ का पालन करने में ज़्यादा प्रॉफिट है या वनराजा में ज़्यादा प्रॉफिट है?
तो सर प्रॉफिट तो सर कड़कनाथ में आता है सर।
कड़कनाथ में ज़्यादा प्रॉफिट आता है।
जी ज़्यादा प्रॉफिट है, लेकिन वही सर उसका मार्केटिंग नहीं है, वो हिसाब से उसको जी उसका दाम उस हिसाब से नहीं मिल पाता है, लेकिन कर, जी कड़क उसको तैयार तैयार होने में सर पाँच से छः महीना लग जाता है।
जी, कड़कनाथ का मार्केटिंग कम है। जी जी, और इसको तैयार होने में भी टाइमिंग ज़्यादा लग जाता है कड़कनाथ में, पाँच से छः महीना लग जाता है।
जी जी एक के जी होने में
और उसी के अपेक्षा वनराजा जो है सो दो से तीन महीने में तैयार हो जाती है।
तीन महीना में जी तीन महीना में वो तैयार हो जाता है सर, मतलब दुगना टाइम भी लग रहा है उसमें।
जी जी, तो अगर कोई जी, तो अगर कोई करना चाहे तो दोनों में अच्छा कौन सा रहेगा?
आपके अनुसार से?
अच्छा मेरे अनुसार से सर कड़कनाथ अच्छा रहेगा सर।
करकनाथ अच्छा रहेगा।
जी अच्छा रहेगा सर। मतलब वो जो होता है ना सर, बहुत सा बीमारी के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। जैसे किसी का ऑपरेशन हुआ तो कोलेस्ट्रॉल फ्री होता है, बहुत सा विटामिन पाया जाता है, विटामिन ए पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, तो बहुत सा वो हेल्थ हेल्थ के हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है सर। इसलिए कड़कनाथ बहुत अच्छा है, अगर कोई उसको खाता है तो बहुत अच्छा है सर। दाम भी अच्छा पाँच छः सौ रुपये किलो मिल जाता है सर।
जी।
जी।
तो अब अंडे की बात की जाती है तो करकनाथ साल में कितने अंडे देती होगी?
कड़कनाथ अंडा कम देती है सर।
कम देती है। जी।
जी वो पंद्रह से बीस अंडा देती है, उससे ज़्यादा नहीं।
साल में पंद्रह बीस अंडे ही देती है।
जी उससे ज़्यादा नहीं देती।
तो उसका अंडा भी कॉस्टिंग कॉस्टली आता होगा?
जी अंडा का कॉस्ट आता है सर पचास रुपया ऐसे मार्केट में, लेकिन तीस रुपया सर यहाँ देहात में मिल जाता है सर।
पचास। यहाँ पे तीस रुपये अंडा मिलता है। तो आपके पास अंडा तैयार होता है इसका करकनाथ का?
अभी तो अंडा तैयार नहीं कर रहे हैं सर, अभी लाए हैं तभी तो ट्रायल में है, तभी तैयार नहीं, लेकिन करेंगे सर इसका।
जी जी। जी। आगे चल के कीजिएगा, इसका अंडा भी तैयार कीजिएगा।
जी अंडा भी तैयार करेंगे सर।
जी।
जी।
और जो वनराजा है वो साल में कितने अंडे देती है?
बनराजा सर डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी अंडा देती है सर।
डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी अंडे देती है साल।
जी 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 जी।
जी तो उसके अंडे का क्या कॉस्ट पड़ता होगा वनराजा का?
उसका अंडा सर वही देहाती जो दस से पंद्रह रुपये जो मिलता है ना सर।
दस से पंद्रह रुपये पड़ता है।
जी उस वही देते हैं सर हम सब।
जी जी। तो इसको आगे चल करके अंडे भी इससे तैयार करना है आपको?
जी अंडा तो है, लेकिन मेन मीट पर्पस के लिए रखे हैं सर, लेकिन कुछ अंडा के लिए रखेंगे, लेकिन मेन है सर मीट पर्पस के लिए।
जी। जी जी। मेन मीट पर, पर से ही आप इसका पालन कर रहे हैं और कुछ ट्रायल के तौर पे अंडे के लिए भी रखेंगे, अंडे तैयार करने के लिए।
जी जी जी। जी ट्रायल के तौर पर अंडा अंडा के लिए रखेंगे सर। जी जी।
जी जी। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ठीक है, थैंक यू सर.
तो इसी तरीके के नए नए वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।